वैसे मुझे यकीन है कि Paanch Din से भी पहले तुम्हारी एस्टेट में मौजूदगी में या तो चौथी कोशिश होगी, या तुम पहले ही जान चुकोगे कि पहले हुई तीन कोशिशों के पीछे कौन था, या फिर मुझे विश्वास दिलाने में कामयाब हो जाओगे कि सब वहम था, मेरे कंफ्यूज माइंड का खलल था। कुछ भी ना हो तो हफ्ता पूरा करना और रुखसत पाना, क्योंकि तुम्हारा स्टेट में और लंबा ठहरना शक उपजाऊ काम होगा। और लंबा तो मैं ठहर भी नहीं सकता, मुझे तो लगता है हफ्ता भी भारी पड़ेगा। बहरहाल एक हफ्ता मुझे स्टेट में रहना होगा। You will get royal treatment, I will be grateful. हफ्ते से पहले कुछ कर दिखाओगे तो जाहिर है ये बंदिश नहीं होगी। और वहाँ मेरे बारे में क्या कहेंगे? कौन हूँ मैं? पीडी? अरे नहीं भाई, मेरी कोशिश होगी कि तुम्हारे पीडी होने की वहाँ भनक भी ना लगे। तो मेरे दोस्त हो पुराने जिगरी, पहले दिल्ली में ही रहते थे, लेकिन चार साल हुए मुंबई शिफ्ट कर गए थे। इत्तेफाक से दिल्ली मिल गए तो मैंने तुम्हें स्टेट का मेहमान बनाने के लिए राज़ी किया। हम्म, कब चलना होगा? मेरी तरजीह तो है कि आज ही। अरे नहीं जनाब, इतनी जल्दी नहीं, एक हफ्ता ऑफिस से बाहर रहना होगा तो पीछे कुछ डोमेस्टिक्स भी और कुछ ऑफिशियल्स भी इंतजाम तो करने ही पड़ेंगे ना। ओह तो कल? हाँ। सुबह? हम्म, सुबह ठीक दस बजे मैं वहाँ पहुँच जाऊँगा। ऑल द बेस्ट. मैं बैकग्राउंड बना के रखूँगा कि एस्टेट में एक मेहमान आने वाला है। अभी रुकिए और एक बात बता कर जाइए। क्या बात? स्टेट पर पहुँचने से पहले मेरे को आपकी फैमिली के मेम्बरान की शिनाख्त हो पाए, ऐसा कोई ज़रिया है आपके पास? जवाब देने की जगह वो वापस बैठ गया। उसने जेब से अपना मोबाइल बरामद किया। उसे ऑन करके वो उसे बड़ी दक्षता से ऑपरेट करता रहा। आखिर उसका हाथ ठिठका। ये देखो। उसने मेज़ पर आगे झुककर मोबाइल की स्क्रीन मेरे सामने की। मैं भी आगे झुका। मेरी निगाह स्क्रीन पर स्थिर हुई। वो आईफोन ट्वेल्व था, जिसकी लार्ज स्क्रीन पर एक ग्रुप चित्र उभरा। मुझे ग्रुप में एक कोने में खड़े अपने क्लाइंट के दर्शन हुए। बीच में रनिंग कमेंट्री के अंदाज से वो बोला, मेरे ससुर मानकलाल मोरवाल हैं। उसके दाएं बाजू में मैं और चैताली हैं और बाएं बाजू ससुर का बड़ा भतीजा सुमित और उसकी बीवी अमृता है, और जो नीचे कारपेट पर बैठा है वो छोटा भतीजा विनीत है और अभी अनमेरिड है। गुड, ये तस्वीर मुझे फॉरवर्ड कीजिए। उसने वो काम किया और उठ खड़ा हुआ। मैं बाहर फीस सेटल करता हूँ, वो बोला। Yes please. मैंने उठकर उससे हाथ मिलाया। वो मेरे कक्ष से बाहर निकल गया। बीच का दरवाज़ा बंद हो गया तो मैं पीछे मैं फ़ीस के सपने देखने लगा जो उसके द्वारा अदा की जानी थी। ढाई लाख रुपए।
May be supplemented by one lakh. Sudhir Kohli, मैंने खुद अपनी पीठ थपथपाई। The lucky bastard. मैंने एक सिगरेट सुलगा लिया, फिर दोनों पांव फर्श पर से उठाकर पड़े मेज़ के किनारे पर टिकाए। कुर्सी को पीछे टिल्ट करके उस पर अध लेटा सा हुआ और आंखें बंद कर ली। मैं ऑफिस में हूँ तो तृप्ति से सिगरेट के कश लगाने का मेरा यही अंदाज़ होता था। सिगरेट ख़त्म होने को थी कि बीच का दरवाज़ा खुला और रजनी ने भीतर कदम रखा। सर, मैंने मेज़ पर से पाँव हटाया और कुर्सी पर सीधा हुआ। क्या है? अब मुझे लगा आप, अरे कुर्सी पे कोई सो सकता है क्या? हाँ हाँ हाँ, आप आप हैं, कुछ भी कर सकते हैं, कुर्सी पर सो सकते हैं, मेज़ पर योगा कर सकते हैं, सिगरेट को मुकम्मल आखिरी सिरे तक पी सकते हैं। मैंने हड़ बढ़ाकर सिगरेट की तरफ देखा तो पाया कि बाकी बचा टुकड़ा मेरी उंगलियां जलाने पर आमादा था। जल्दी से मैंने उसे ऐशट्रे पर झोंका। हाँ बोलो। Thank you. वो गया? आपको मालूम है गया, तभी तो मैं यहाँ आई। अच्छा आ बैठ। क्या कहती है? क्या रीडिंग है तेरी उसके बारे में? मेरे से पूछ रहे हैं? और कौन है यहाँ? आ, मेरा मतलब है ऐसी बातों का तो आपको बेहतर तजुर्बा है। तेरे को भी है, लंबी सोहबत की वजह से तेरे को भी है, कई बार सैंपल पेश किया है। चल अब बोल। वो सोचने लगी। वैसे मैंने उसे प्रॉम्प्ट किया, लगता तो था फिल्म स्टार, सूरत एंड वरुण धवन से मिलती थी। हम्म, खुशी की बात है ना ये, उसके लिए तो होगी ही, बॉलीवुड स्टार से उसकी सूरत मिलती थी। उसे खुशी नहीं सर, फिक्र होनी चाहिए। बाप से क्यों नहीं मिलती? औलाद की बाप से शक्ल ना मिलती हो तो माँ पर लांछन जाता है। मैं हक बकाया सा उसका मुंह देखने लगा, फिर शुक्र मनाने लगा कि उसने जो मेरे सामने कहा है क्लाइंट के सामने नहीं कहा। अब अपनी रीडिंग के बारे में बोल। रंगीला राजा जैसा मान जान पड़ता है, वो संजीदगी से बोली। और लेडीज़ मैन कैसा नोवा, और प्रिंस चार्मिंग शहजादा गुलफाम, वो अकेला है ये सब, और आप जैसा? क्या बोला? मैं लेडीज़ मैन हूँ, रंगीला राजा हूँ, कैसा नोवा? क्या नहीं है? आप ही तो कहते रहते हैं मेरा मिजाज लड़कपन से आशिकाना है। हाँ वो तो है, लेकिन तू क्यों कहती है? भूल नहीं सकती कोई बात? भूलूंगी तो कहेंगे कि याद नहीं रख सकती कोई बात। अच्छा अच्छा बस कर अब, असल मुद्दे पर आ और मुझे भी आने दे। तो तेरी रीडिंग है कि वो कैसे नोवा है, लेडीज़ मैन था। हूँ, मोटे तौर पर मैं भी यही बोला, बस जुदा अल्फाज में। अब आगे सुन, ये सब होने के अलावा एक्टर भी है वो।
था मतलब अब नहीं है। ओह, तभी। एड फिल्म्स का, टीवी सीरियल्स का। देखती है? हाँ, एड फिल्म्स की तरफ तवज्जो नहीं देती। टीवी सीरियल्स तो सच पूछें तो तकरीबन सारे देखती हूँ और इसी वजह से रात को लेट हो जाती हूँ सोने में। अच्छा, तो हम सारे आपके द्वारे देखा? नहीं, कभी नाम भी नहीं सुना। प्यारे खुशबू? ना। रात, चांद और चोर? अरे ये क्या है? टीवी सीरियल्स हैं सब, जिनमें हमारा क्लाइंट कहता है उसने ऐड किया है। रनिंग सीरियल्स में? पहले। कितना पहले? अब ये तो उसने बताया नहीं, मैंने भी नहीं पूछा। हम्म, पिटे हुए सीरियल्स होंगे तो आखिर तक पहुँचे ही नहीं होंगे, पहले ही ऑफ the air हो गए होंगे। मैं ऐसे सीरियल्स नहीं देखती और उनमें हमारा क्लाइंट बिट प्लेयर ही होगा, वरना मैं उसकी सूरत से वाकिफ़ होती। हम्म, केस क्या है उसका? उसके स्वर में उत्सुकता का पुट आया। हजरात, जैसा कि मैंने पहले ही अर्ज किया है, उसकी टाइपिंग कमज़ोर थी। हंट एंड पैक सिस्टम से काम चलाती थी, शॉर्ट हैंड जानती ही नहीं थी, लेकिन दिमाग बहुत तीखा था और इस वजह से एक अरसे से मैं अपने हर नए केस की नई डिटेल उससे शेयर करता था। कई बार वो मुझे ऐसे टिप्स दे चुकी थी कि मैं भौचक्का उसकी शक्ल देखता रह जाता था। मैंने सविस्तार केस बयान किया और उसने संजीदगी से हर बात सुनी। तीन हादसे। मैं खामोश हुआ तो वो बोली, तीनों में इत्तेफाक का बड़ा रोल। हादसे होते ही रहते हैं, खुश खुशकिस्मत लोग हादसों की चपेट में आने से बचते ही रहते हैं। मैंने तो ऐसे लोगों के बारे में भी सुना है जो प्लेन क्रैश से बच गए, जबकि तमाम पैसेंजर्स और क्रू में से कोई भी नहीं बचा। लेकिन आपके इस नए केस में तो इत्तेफाकों की बाहर आई जानी पड़ती है। ऐसे क्लॉक वर्क रूटीन के तौर पर आते इत्तेफाक तो नहीं सुने मैंने कभी। आप क्या कहते हैं? मैं कुछ नहीं कहता, तू ही अच्छा अच्छा कह रही है, आगे बढ़। अब क्या कहूँ, हर हादसे में इत्तेफाक का ऐसा दखल जान पड़ता है जैसे स्क्रिप्टेड हो। पहले ऐन वक्त पर बिल्ली रास्ता काट गई, फिर ऐसा ही करतब ऐन मौके पर लैंडलाइन फ़ोन की घंटी बजने पर हुआ, और तीसरी बार स्टेट मैनेजर ने यूं एंट्री ली जैसे आसमान से टपका हो। कोई विक्टिम इतना खुशकिस्मत भला कैसे हो सकता है? कैसे हो सकता है? अरे मैं आपसे पूछ रही हूँ। मैं खुद से सवाल कर रहा हूँ। यानी कि बड़बड़ा रहे हैं। बड़बड़ा नहीं रहा, लाउड थिंकिंग कर रहा हूँ। आगे बोल। कर चुके तो बोलूँ, अब बस करना। आप कहते हैं कि क्लाइंट को अभी चौथी वारदात का अंदेशा है, उसी से हिफाजत की खातिर उसने आपको अंगेज किया है, लिहाजा चौथी वारदात जब कभी भी होगी स्टेट में आपकी मौजूदगी में होगी। यस। और उसमें इत्तेफाक कैसे काम करेगा? कैसे काम करेगा? जब वारदात की शक्ल नहीं मालूम तो इत्तेफाक की बाबत कैसे कुछ मालूम होगा? मैं सुझाऊं कुछ? हाँ सुझा। क्लाइंट पर बिजली गिरेगी, ऐन वक्त पर उसे धक्का देकर उसकी जगह आप खुद खड़े हो जाएंगे।
मैंने अपलक उसे देखा। सो देयर, वो शान से बोली। नॉनवेज खाती है? हाँ, आपको मालूम है? तो फिर मर्द मुसल्लम खाना, बिजली का भूना। जाने दीजिए, आप जानते हैं कि जिस शय पर मसालों का लेप ना हो, जो यूनिफॉर्म ना भुनी हो, वो नहीं खाई जा सकती। ये कमियां ना हो तो खा जाएगी सुधीर मुसल्लम। वो हंसी। तो तो यानी कि आप एक हफ्ता ऑफिस से बाहर रहने वाले हैं? Paanch Din. दिल्ली से बाहर? हाँ। और ये कंफर्म प्रोग्राम है आपका? हाँ, क्लाइंट की डिमांड है, उस पर अमल करना ज़रूरी है। गुड। What good? आप मुझे अपने बॉयफ्रेंड से छुप छुप के नहीं मिलना पड़ेगा। वो Paanch Din बेखबर रोज़ यहीं मिलने आया करेगा मेरे से। मैं सूरजकुंड जा रहा हूँ, साउथ पोल नहीं जा रहा। आए साला, रंगे हाथों पकड़ूंगा और ऐसा ठोकूंगा, ऐसा ठोकूंगा। वो रैम्बो है, अभी रैम्बो ही है बॉयफ्रेंड, पहले भी वही था, इतने अरसे से बदला नहीं, सैंडल्स की तरह। वो दांतों से निचला होठ चुभाती हंसी। मुझे मालूम था उसका कोई बॉयफ्रेंड नहीं था, लेकिन उसके फर्जी बॉयफ्रेंड को लेकर जो कभी रैम्बो होता था, कभी घटोत्कच होता था, तो कभी शक्तिमान होता था। हम दोनों में चुहलबाजी अक्सर चलती थी। बाय the way, ये तेरे गले का लॉकेट बहुत बढ़िया है, नया है? हाँ, गिफ्ट है। लॉकेट पर कैलीग्राफी के अंदाज से शक्ति लिखा है। ये उस बॉयफ्रेंड का नाम है जिसने तुझे गिफ्ट दिया? शर्म कीजिए, माता भगवती भवानी का नाम है। हो सॉरी। What sorry? किसी की धार्मिक आस्था का मखौल उड़ाते हैं और कहते हैं सॉरी। अब बस भी करो, जीते रहो बस। गलती हो गई, नादानी हो गई, मेरे मुंह में खाक, अब राजी? वो हंसी और यूं मेरी माफ़ी पर मंजूरी की मुहर लगी। तो ये गिफ्ट है, महंगा गिफ्ट, वो संजीदा लहजे में बोली। डेढ़ लाख के पेटे में महंगा गिफ्ट कोई बिना मतलब नहीं देता, और जो बिना मतलब देता है उसका हमेशा कोई ख़ास बेहुदा मतलब होता है, और मैं मतलब ही रिश्ते नहीं पालती। तो ये लॉकेट गोल्ड का नहीं है, चांदी का है, गोल्ड प्लेटेड है। ना जाने क्यों उसकी वो बात सुनकर मेरा दिल पसीजने लगा। नौजवान लड़की थी, गोल्ड के गहने का अरमान रखती थी, लेकिन गोल्ड प्लेटेड से खुद को बहलाती थी, भरमाती थी। मेरा दिल चाहा कि मैं अभी जाऊं और उसके लिए एक जेन्युइन लॉकेट लेकर आऊं। मैं जानती हूँ इस वक्त आपके मन में क्या है, वो धीरे से बोली, लेकिन दरख्वास्त है, जो मन में है उसे मन में ही रखिए। तुझे क्या पता मेरे मन में क्या है? पता है, आपका दिया जेन्युइन गोल्ड के लॉकेट का तोहफ़ा मुझे कबूल नहीं होगा। अलबत्ता मेरी तनख्वाह बढ़ा दें तो बात जुदा है, क्योंकि वो बताओ तोहफ़ा बढ़ोतरी मुझे खुशी से कबूल होगी। मैं मुंह बाए उसे देखने लगा।
इस मुँह बाए, इसे मुँह बाए कहना कहते हैं ना? वो बदले स्वर में बोली। कैसे? जैसे अभी आपकी शक्ल है। अरे मुँह बाए नहीं, डम डम मुँह बाए। ओह, मैंने तो समझा था। उसके स्वर में मेरा जाना पहचाना कुटिलता का पुट लौटा कि अभी मुझे दाएं भी करके दिखाएंगे। छोड़, अब बहुत हो गया, फीस की बोल। क्या बोलूं? चौकस दे गया? हाँ। ढाई लाख? हाँ। डेढ़ महीने से सूखा पड़ा था, अब हरियाली आई है। कहाँ है? बैंक में जमा करा दी। इतनी जल्दी चेक बैंक में डाल दिया? कैश। कैश? वो कैश पेमेंट करके गया? हाँ, रसीद भी नहीं मांगी। कमाल है, चेक देता तो रसीद मांगता या ना मांगता मुझे बनानी पड़ती। वो ना लेके जाता तो उसके पते पर पोस्ट करनी पड़ती। कैश पेमेंट करके गया, इसलिए कोई टाइम ना लगा रकम बैंक में जमा कराने में अपने। क्या? नीचे ग्राउंड फ्लोर पर ही तो है मेरा बैंक, जिसमें मेरा अकाउंट है। क्या देर लगती? बस यूं। उसने मेरी नाक के आगे चुटकी बजाई, गई और यूं आई। क्यों किया ऐसा? अरे आपकी खातिर किया। मेरी? मेरी खातिर क्या? आप ही तो कहते रहे हैं कि मैं हमेशा तनख्वाह का रोना रोती रहती हूँ। अब कुछ महीने आपको मेरा रोना नहीं सुनना पड़ेगा। सत्यानाश हो तेरा, बिच्छू काटे तुझे, सच में यही किया है? लो, मैं क्या आपसे झूठ बोलूँगी सर? अरे, वो हंसी। तेरी तनख्वाह का रोना हमेशा के लिए बंद करने की तरकीब है मेरे पास, अजमाएगी? क्या तरकीब है? मेरे से शादी कर ले, फिर समझना घी खिचड़ी में। वो जोर जोर से हंसी, इतनी जोर से हंसी कि उसका चेहरा लाल हो गया और आंखें भीग गईं। हंस चुकी तो जवाब भी दे दे। आपसे शादी कर लूँ ताकि आप मुझे घर में बिठा दें और मेरी जगह नई सेक्रेटरी रख लें, और जो हरकतें आप मेरे साथ करते हैं वो आप उसके साथ भी करें। क्या करता हूँ बोल? करने की कोशिश तो आप बहुत करते हैं। करेक्शन ओके नहीं ओके, जा दफ़ा हो। वो उठ खड़ी हुई, फिर उसने मेज़ पर मेरे सामने दो हज़ार के नोटों का मोटा पुलिंदा रखा। मुझे तब एहसास हुआ जब से वो आई है मुझे उसका बायां हाथ नहीं दिखाई दिया था। क्लाइंट कैश पेमेंट करके गया, वो बोली। रसीद के मामले में बिल्कुल पर्टिकुलर नहीं था। मैंने ये सोचकर रकम बैंक में जमा ना कराई कि शायद आप उसे डिक्लेयर ना करके इनकम टैक्स बचाना चाहें। मैंने हैरानी से उसकी तरफ देखा। कल हफ्ते के लिए बाहर जा रहे हैं, पीछे ऑफिस की खोज खबर लेते रहिएगा। ऑफिस की? उसके होठों पर एक मीठी मुस्कुराहट आई, आंखों में गहन अनुराग का भाव आया और तुरंत गायब हुआ। फिर तत्काल उसका मिजाज बदला और वो पहले सी चपल चंचल दिखाई देने लगी। जाती हूँ। सुन सुन ज़रा। वो ठिठकी। सवालिया निगाह से उसने मेरी तरफ देखा। रकम तो तूने अपने खाते में नहीं जमा कराई, वापस कर दी। अब जाने वाले को बताओ फेयरवेल कुछ अपनी नियामत से तो नवाज दी। क्या करूँ?
एक non fattening low calorie vitamin enriched puppy ही दे जा। वो हंसी। उसने इनकार में दाएं बाएं सर हिलाया। देखो तो सर ना हुआ, कार का वाइपर हुआ, दाएं बाएं दाएं बाएं। उसकी हंसी छूट गई। मैं जाती हूँ, आप ख्वाब देखिएगा। वैसे ही फूल बिखेरती वो बोली और चली गई। मैं सच में ही ख्वाब देखने लगा। फ्लैश की तरह उसकी आंखों में चमके और लुप्त हुए गहन अनुराग के भाव। एक लम्हे की उस मुसर्रत से मदहोश होते अनायास मेरे मुंह से निकला, आलम में तुझसे लाख सही पर तू मगर कहाँ। शाम को मैं कोजी कॉर्नर में मुकुंद लाल से मिला। कोजी कॉर्नर कनॉट प्लेस में स्थित मेरा फेवरेट वाटरिंग होल था। नीचे ग्राउंड फ्लोर पर वो खूब चला हुआ बहुत रॉन्ग की बार था और ऊपर इसी नाम का होटल था। मुकुंद लाल पचास के पेटे में पहुंचा, पुलिस की नौकरी की परंपरा को कायम रखता मोटा और सदा नाराज़ शक्ल वाला हवलदार था। करप्शन के चार्ज में एक लंबा अरसा नौकरी से सस्पेंड रहा था। फिर कोई छः या सात महीने पहले जैसे तैसे बहाल हो गया था। सस्पेंशन के लंबे अरसे के दौरान आधी तनख्वाह पर गुजर करता था, इसलिए कैजुअल एक्स्ट्रा इनकम के एवज में मेरे बहुत सारे काम करता आता था। ख़ासतौर से केस संबंधी फुटवर्क के लिए मैं उसे तलब करता था। आज शाम को भी उसी वजह से मेरे साथ था। बार के कोने की एक तन्हा टेबल पर मेरे सामने बैठा था। कैसा है? मैंने वार्तालाप शुरू किया। ना पूछ कोहली, वो भुनभुनाया। अब पूछ ही लिया है तो बोल। उसने मुंह खोला, बंद किया। अगर कोई बुरी खबर सुनने लगा है तो सुनाने लगा है तो ठहर, पहले मुझे एक जुदा सवाल करने दे। उसकी भवें उठी। घूट लगाएगा? कोहली, दरिया किनारे तेरे साथ बैठा हूँ, प्यासा भेजेगा? हाँ, क्या पिएगा? जो भी तू पिलाए। मैंने वेटर को बुलाकर हंटर्ड पाइपर्स का ऑर्डर दिया। ऑर्डर तत्काल सर्व हुआ। हम दोनों ने चीयर्स बोला। मैंने उसे सिगरेट पेश किया, खुद भी लिया और फिर वो बोला, अब बोल, फिर कोई लफड़ा हो गया? तेरी उम्मीद से बड़ा कोहली, तेरे कयास से बड़ा। क्या हुआ? नौकरी छुट गई। अरे कब? चार महीने हो गए। खबर नहीं करी तूने? करने लायक होती तो करता ना। बर्बादी की बतौर खुदाई मार बर्बादी की क्या खबर करता। अब हुआ क्या? वही जो पहले हुआ। फिर रिश्वत लेते रंगे हाथों पकड़ा गया। उसने जवाब ना दिया, जाम में मुंह धसा लिया। अब छोड़ ना, क्यों जले पर नमक छिड़कता है? तकदीर में जो लिखा होता है उसे कोई नहीं टाल सकता। हमाम में सब नंगे हैं, खाली गाज मेरे पर गिरी। नौकरी से तुझे पक्का निकाल दिया? इतनी दुर्गत से बच गया, एसीपी ने रहम खाया, मुझे कदरन बचाव का रास्ता दिखाया। बोला, खुद इस्तीफ़ा दे दूं, वीआरएस ले लूं तो बर्खास्तगी की जिल्लत से बच जाऊंगा।
तो फिर तूने वीआरएस ले ली? हाँ मजबूरन। अब भी आठ साल की नौकरी बाकी थी। अब नौकरी पेंशन वाली थी? हाँ। तो अब पेंशन पर गुजारा है? अरे भाई, जब नौ तनख्वाह पे गुजारा नहीं था तो पेंशन पर गुजारा कैसे होगा? ओ, बुरा काम कोई राज़ी से नहीं करता। करता है जी, आम हालात में नहीं करता। आम हालात में भी करता है जी, जिसके मुंह को एक बार लहू लग जाए वो। अच्छा बकवास ना कर, वो इक्का दुक्का केस होता है, वरना मजबूरी मजबूरी कराती है इतनी कम तनख्वाह में। गृहस्थी की इतनी जिम्मेदारियाँ, फिर सारे दुश्मन खाएंगे ना खाने देंगे, क्या करे कोई। हम्म कोई साला मेरी जितनी तनख्वाह पाने वाला ही जानता है घर चलाने में आखिरी हफ्ता कैसे गुजरता है। बड़ा चढ़ा के बोल रहा है तू। हम्म यूँ बोल, घर चलता है ऐश नहीं चलती, हराम खोरी नहीं चलती, जो सिर्फ हराम के पैसे से मुमकिन है। जो वो आहत स्वर में बोला, मैं इस वक्त कर रहा हूँ। अरे ये मैंने कब कहा? ठहर के कहेगा तो सही। कभी नहीं कहूँगा मैं यार के साथ ड्रिंक शेयर कर रहा हूँ, उसे रिश्वत नहीं दे रहा। फिर तो शुक्रिया। वैसे एक बात बता, तुझे मेरे से हमदर्दी है? अब सच बोलूँगा तो तू कलप जाएगा। बोल दे सच कल्पा, तेरे परिवार से हमदर्दी है। अब तू जैसा बोया है वैसा काट रहा है। परिवार नहीं भुगतेगा? भुगतेगा तभी तो बोला परिवार से हमदर्दी है। अब मेरे से नहीं है, अब तू खुद से आना है। मैंने जो किया परिवार के लिए किया, अपने लिए नहीं किया कुछ। परिवार के लिए नौकरी की, रिस्क कमाया, कमाई बीवी की हथेली पर रखी, उसने सुघड़ता से तेरा घर चलाया। इस ओकेशन में रिश्वत कहाँ से आ घुसी बता? बीवी नौलखा हार मांगने लगी थी। तू तू हर काम शराफत और ईमानदारी से करता है? नहीं, हराम के पैसे की तलब तुझे कभी नहीं लगी? लगी? कुछ हाथ आधा दिखाई दिया तो झपटने से भी गुरेज नहीं किया। Mukundlal, the trick of the trade is not to get caught. बस यही ट्रिक तू नहीं सीख सका। वो कई क्षण खामोश रहा। उस दौरान उसका भड़कना भी शांत हुआ। हाँ यार, यही बात है, बस यही बात है। वैसे अब करता क्या है? कुछ तो करता होगा। उसका सर सहमति में हिला। जिस जीडीए के फ्लैट में रहता हूँ ना, उसके साथ स्कूटर खड़ा करने के लिए दो पहिया वाहन के साइज की लंबी कोठरी सी भी होती है, जिसे कहते हैं टू व्हीलर गैराज। उसमें अंडे, डबल रोटी, मक्खन, दूध की थैली वगैरह बेचता हूँ। तौबा, अब क्या करूँ तू बता कोई काम। वो तो मैं बताता हूँ, इसी वजह से तेरे को बुलाया है। लेकिन मेरे पास तो तेरे लिए कैजुअल वर्क ही होगा ना, जैसे कि पहले होता था।
अरे वो ही बोल दे, पहले मेरे लिए ड्रिंक ड्रिंक मंगवा एक और। पता नहीं वो मांग उसके लालच का नतीजा थी या उसकी मौजूदा दुश्वारियों में से सर उठाती ज़रूरत थी। मैंने उसके लिए नया ड्रिंक मंगवाया। उसने नए ड्रिंक का एक घूंट भरा और तृप्ति से होठ चटकाए। अब बोल काम अपना। पहले दाम बोलता हूँ ना। बढ़िया, बोल बोल। वीआरएस लेकर कितनी तनख्वाह पर रिटायर हुआ था? उनसठ हज़ार चार सौ के करीब। राउंड फिगर के तौर पर साठ हज़ार समझ ले, यानी दो हज़ार रुपये रोज़। मैं तुझे तीन हज़ार रुपये रोज़ दूंगा, plus actual expenses while in field. Police की नौकरी में साल में तेरह महीने की तनख्वाह मिलती है। एक दिन में दो सौ एक रुपये ना दे दूंगा, चार हज़ार दे। पागल हुआ है क्या? तेरी फीस तो लाखों में है। लाखों में है तो जो मैं करता हूँ वो तू कर सकता है? उसने जवाब नहीं दिया। फिर लाखों की फीस देने वाला क्लाइंट क्या रोज़ आता है? तेरा काम मुझे रोज़ मिलता है? नहीं, तभी तो दिहाड़ी तीन हज़ार। यार मैं बहुत दिक्कत में हूँ, यारी की लाज रख ले, चार फाइनल कर दे बस। अच्छा ओके डन, शुक्रिया। वैसे कहूँ तो तू मुझे अपना मुलाजिम क्यों नहीं रख लेता? एक असिस्टेंट की दरकार तो है तेरे ऑफिस में। इतना काम नहीं है मेरे पास अभी, तू धीरज रख, मैं सोचूंगा कभी इस बारे में। ठीक, और अब सुन क्या करना है। हाँ सुनता हूँ सुनता हूँ, पहले एक और मंगाना। बाद में पौआ पीकर मेरी बात सुनने समझने लायक तेरी अकल ठिकाने में नहीं रहेगी। वहम है तेरा, मैं तो। और ये ना भूल के मुलाकात के लिए मैं तुझे सेंट्रल पार्क भी बुला सकता था, नेहरू प्लेस भी बुला सकता था। यार तू तो बड़ा सख्त हाकिम है, मिट्टी झाड़ रहा है मेरी। हाँ मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। किस बात का? कब तेरी मुकम्मल तवज्जो मेरी तरफ हो और मैं अपनी वो बात कर सकूँ जिसके लिए मैं यहाँ हूँ और तू यहाँ है। अच्छा अच्छा, सॉरी सॉरी, बोल बोल। मैंने मोटे तौर पर केस का खाका उसके सामने खींचा। उसने संजीदगी से हर बात सुनी। वो ये है, तेरे क्लाइंट को अपना कत्ल का अंदेशा है और उसकी निगाह में इस काम को जो लोग अंजाम दे सकते हैं वो है खुद उसकी बीवी चैताली अब बीवी के सुमित और विनीत नाम के दो चचेरे भाई। मैंने इन तीनों लोगों की बाबत जो निकल सके वो जानकारी निकालनी है, हैं? हाँ, और दो की बाबत बीवी को मैं खुद टटोलूँगा। तू टटोलेगा? वाह, तभी लोग बाग तुझे Sudhir Kohli the lucky bastard कहते हैं। <laughs> शट अप। उसके जोश और जुनून को ब्रेक लगी। तुमने अपना फोकस भाइयों पर रखना है, जिनका मैंने पहले ही बताया हौज़ खास विलेज में गारमेंट्स का शोरूम है, और खाविंद पर फोकस रखना है। खाविंद पर भी? वो तो तेरा क्लाइंट है, अपनी जान की खैर मनाने तेरे पास आया, तेरी फीस भरी, वो खुद अपनी जान के लिए खतरा कैसे बन सकता है?
फिर भी उसने लव मैरिज की है और मेरा जाती तजुर्बा है कि अक्सर लव मैरिज बहुत मोटिवेटेड होती हैं, बाद में उनमें से बड़े बड़े भेद निकलते हैं। ओ, क्लाइंट पर मुझे पैसे के फेर में पड़ा होने का शक है। माली हैसियत कोई ख़ास नहीं है उसकी। तेरी फीस भरी ना? वो बात भी मुझे खटक रही है, पर तू आगे सुन। हाँ बोल। खाविंद की बहुत बढ़िया पर्सनैलिटी है, फिल्म स्टार्स जैसा खूबसूरत है और फैशन मॉडल्स जैसा वेल डिसिप्लिन्ड है, वेल मैनर्ड है। आजकल ऐसे मर्द औरतों की तरह अपनी खूबसूरती और अच्छी पर्सनैलिटी को कैश करने की कोशिश करते हैं। औरतों की तरह? हाँ, खूबसूरत औरतें अपनी खूबसूरती के दम पर पैसे वाले लोगों को आम रिझाती पाई जाती हैं। मुहावरा भी है, औरत का खूबसूरत होना और मर्द का दौलतमंद होना एक ही दर्जे की बात होती है। लिहाजा किसी बेहैसियत हसीने हसीना का किसी बाहैसियत शख्स पर नौछावर होकर दिखाना, उसे शीशे में उतार कर दिखाना आज की अर्बन सोसाइटी में कोई बड़ी बात नहीं। बदकिस्मती से अब इस मॉडस ऑपरेंडी का उलट भी होने लगा है, यानी कि मर्द पैसे वालियों के पीछे पड़ने लगे हैं। हाँ, ये बाकायदा स्कीम होती है उनके पास किसी दौलतमंद औरत को, किसी रिच हाईरेस को अपने पर आशिक करवाने की। अच्छा, ये काम ऐसे भी होता है? मैंने तो सुना था कि किया नहीं जाता, हो जाता है प्यार। करवाना भी आता है आजकल के चतुर सुजान छोकरों को। मैं ये नहीं कहता कि मेरा क्लाइंट कपिल अवस्थी भी ऐसा है, उसने भी चैताली मोरवाल को अपने पर जबरन आशिक करवाकर लव मैरिज की। लेकिन जब केस संभावित कत्ल से ताल्लुक़ रखता है तो इस बाबत भी क्लाइंट को टटोल लेने में क्या हर्ज है, नहीं? हम्म, यानी उसने भी पैसे वाली लड़की को उसके पैसे पर निगाह रखकर फंसाया हो और फिर जबरन लव मैरिज के हालात पैदा किए हों, हैं? हाँ, हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता? मैं नहीं कहता हुआ था ऐसा, लेकिन दोहरा के कहता हूँ हुआ हो सकता है। यार, तू औरतों के फेर में पड़ने वाले मर्दों को तो बड़े बुरे नाम से पुकारा जाता है। क्या बुरा नाम? Male prostitute. बल्ले, तू तो बड़ा ज्ञानी है मुकुंदलाल, ऐसे हाई फाई टाइटल की तेरे को खबर है। उसने बड़े हास्यास्पद ढंग से शर्मा के दिखाया। अब आके सुन, अभी मैंने कुछ घंटों पहले उसकी जानकारी निकाली है। वो खुद को एड फिल्म्स का एक्स मॉडल और टीवी सीरियल्स का एक्टर बताता है। ये दोनों कारोबार एजेंट चलाते हैं। मैंने उसी से पूछा कि इस ट्रेड में उसका एजेंट कौन था, उस एड एजेंसी का क्या नाम था जिसने उसके एड जिंगल्स बनाए थे और उसके द्वारा अभिनीत टीवी सीरियल्स बनाने वाले कौन थे।
बता दिया सब? अरे बताना उसकी मजबूरी था, वरना लगता कि एक्टर होने की बाबत वो झूठ बोल रहा था, इसलिए बताना ज़रूरी था, क्योंकि उसका वो पीडी पूछ रहा था जिसकी उसने मोटी फीस भरी थी। अब पीडी से तथ्य छुपाने वाले क्लाइंट का बाद में पीडी से उसकी नाकामी का गिला करते मुंह नहीं बनता ना। हम्म, ठीक ठीक, ये कागज़ पकड़, जो मैंने जाना सब इस पर दर्ज है। उसने कागज़ थाम लिया। पढ़ूँ? ना, घर लेके जा, फ्रेम करा के स्कूटर गैराज में लगाना ताकि पब्लिक देखे और रौब खाए। बहुत बोलता है तू और नाहक बोलता है। मैं खामोश रहा। लोकल एड एजेंसी का नाम, पता, फ़ोन नंबर है। उसने कागज़ पर से पढ़ा। टीवी सीरियल्स बनाने वाली कंपनी के पर्टिकुलर्स हैं, लेकिन मुंबई के हैं, किस काम आएंगे देखेंगे। आखिर में एजेंट की बाबत दर्ज है, रमेश नहीं धर्मेश, धर्मेश ग्रोवर। मोबाइल नंबर है लेकिन एड्रेस नहीं है। नंबर बजाना और जानना। उसने ना बताया तो? ये तू कह रहा है? कह तो मैं ही रहा हूँ, लेकिन क्या करूँ, आजकल देवता दाए नहीं है। तू तो मुझे फिक्र में डाल रहा है। अरे कुछ कर भी लेगा या नहीं? पहले कभी शिकायत हुई? पहले हालात जुदा थे, पहले तू बावर्दी हवलदार था। वो कसमसाया। मुकुंदलाल जाकर मोरवा एस्टेट रहने की शर्त ना होती ना तो मुझे तेरी ज़रूरत ही नहीं थी, तो जो करना होता मैं खुद करता। ठीक है कोहली, ठीक है, तकदीर ने तो मेरी मैया ठोकी हुई है, तू भी कसर ना छोड़। साफ बोल, काबू में आया, क्या करना है? दो दिन है तेरे पास। क्या? अरे भाई, मैंने अलादीन का चिराग नहीं घिसना, हाथ पाँव चला के तेरा काम करना है। करना मामूली पूछताछ से हो जाने वाला काम है। फिर तू पुलिसिया है यार। अब नहीं हूँ। हाँ, तेरी शक्ल पे लिखा है पुलिसिया है। Once a cop always a cop. तहकीकात में कैश करना इस बात को। देख लेना, अपनी रौबदार आवाज़ से ही तू भ्रम बना लेगा कि तू पुलिसिया है। मैं करूँगा कुछ, लेकिन कोहली, मेरी भरपूर मेहनत के बाद, ऑनेस्ट भरपूर मेहनत के बाद भी तेरा काम ना हुआ तो? तो दो दिन और, फिर भी तू कुछ ना कर पाया ना तो बाहर, आगे से तेरा मेरा कोई वास्ता नहीं। बड़ा सख्त है। मैं नहीं चाहता कि दिहाड़ी बनाने के लालच में तू खामा खा मेरा काम लटकाए। अरे नहीं, मैं ऐसा भला। और हाँ, एक बात और सुन, तेरे फ़ायदे की है इसलिए गौर से सुन। बोल, खड़े हैं कान मेरे।
और जो भी खड़ा करना है ना कर ले, लेकिन बात तो सुन। हाँ हाँ बोल तो सही। अगर तू मेरा काम दो दिन में कर गुजरे तो तेरे को एक दिहाड़ी की फ़ीस का बोनस। तत्काल वो संभल कर बैठा। एक दिन में कर गुजरे तो दो दिहाड़ी की फ़ीस का बोनस, और फीस भी दो दिन की। सोलह हज़ार प्लस एक्चुअल एक्सपेंसेस। जानकारी निकालने के लिए किसी की भी कोई खिदमत ट्रीट में या कैश में करनी पड़ जाए तो? हाँ वो भी एक्चुअल एक्सपेंसेस में शामिल। तेरे पल्ले से कोई खर्च नहीं होगा। जीतता रहे। अब तूने मुझे जोश दिला दिया, इसलिए एक आध बात पूछने दे। हाँ पूछ। जिन लोगों की बाबत तूने मुझे बताया, मैं उन्हें पहचानूंगा कैसे? हम्म बहुत ज़रूरी सवाल है, पहले पूछना चाहिए था। मैंने अपने हैंड बैग में से एक ब्राउन लिफाफा निकाला और उसमें से कुछ ग्लास ग्लॉसी प्रिंट्स बरामद किए। ये सवाल मैंने भी क्लाइंट से किया था। तब उसने अपने मोबाइल में मौजूद शादी के बाद के ग्रुप फ़ोटो मुझे फॉरवर्ड की थी। ये मोबाइल से निकाला उसका प्रिंट है। मैंने पाँच गुणा सात का प्रिंट उसे दिखाया और उस पर दस सूरतों की एक एक का नाम लेकर शिनाख्त करवाई। फिर मैंने मानक लाल को छोड़कर बाकी सब फैमिली मेम्बरान के उसी साइज़ के क्लोज़अप भी उसके हवाले किए। बढ़िया, ये तस्वीरें मुझे दिखा रहा है या रखने के लिए दे रहा है? दे रहा हूँ, मेरे को ज़रूरत होगी तो फिर बना लूँगा। हम्म, एस्टेट में और कौन कौन है? मैंने अपलक उसे देखा। भाई इतना बड़ा स्टेट बताता है तो छः प्राणी ही तो वहाँ नहीं रहते होंगे। पाँच, वो बड़ा मोरवाल अब इस दुनिया में नहीं है। तो कोई सर्विस स्टाफ भी तो होगा वहाँ। पूछना सूझ गया? कई बार सूझा, पूछने को होता था पर तू अपनी बात ही शुरू कर देता था। हाँ है ना सर्विस स्टाफ। सुन, जो जितना मुझे बताया गया था उसके मुताबिक वहाँ एक एस्टेट मैनेजर है, कुक है, उसकी बेटी है और एक मेड है। ये सब लिव इन स्टाफ है, सब एस्टेट में ही रहते हैं। नाम बोल। नहीं मालूम। कमाल है। कोई कमाल नहीं, नाम मैंने नहीं पूछे। जब वहीं जाकर रहना था तो नाम क्या छुपे रहने वाले थे। हम्म, वहाँ और भी स्टाफ होगा, कैजुअल या परमानेंट, अभी तो मुझे खबर नहीं, पहुँचते ही वहाँ मुझे पता लग जाएगा। मैंने उसे एडवांस के तौर पर पाँच हज़ार रुपये दिए। पहला दिन मंगलवार इक्कीस जनवरी। अगले रोज़ साढ़े नौ से भी पहले मैं मोरवाल एस्टेट में था। अपनी वरना खुद ड्राइव करता मैं वहाँ पहुँचा था। वहाँ मुझे मेरे क्लाइंट ने रिसीव किया और सबसे पहले मुझे अपनी बीवी से ही मिलवाया। सुधीर जैसे एक पुराने दोस्त से अपेक्षित था, वो बेतकल्लुफ़ अंदाज से मुझसे बोला, मीट my wife Chaitali. मैंने हाथ जोड़कर नमस्कार किया। और चैताली, ये मेरा जिगरी दोस्त Sudhir Kohli है, मुंबई से है, लेकिन पहले दिल्ली में ही रहता था। कल इत्तेफाक से मुझे साउथ एक्स में मिल गया।
हमारा काफ़ी सालों से कम्युनिकेशन नहीं था तो इसे पता नहीं चला कि मैंने शादी कर ली और मैं अब दिल्ली में नहीं, हरियाणा में हूँ। तो मैंने इसे स्टेट में इनवाइट किया है। अब कारोबार की फ़िक्रों से आज़ाद होकर कुछ दिन यहाँ रहेगा और रिलैक्स करेगा। Welcome mister Kohli, you are we are very glad to have you here with us. Yes, it's my pleasure ma'am. Mumbai में क्या कारोबार है आपका? क्यूरो आइटम्स की होलसेल सप्लाई का कारोबार है जी। उसी सिलसिले में तीन चार महीने में एक चक्कर दिल्ली जयपुर का लग जाता है। शादीशुदा है? था। क्या मतलब? बीवी का देहांत हो गया। हो, क्या हुआ? क्या बताऊं क्या हुआ, बस बदकिस्मती थी। औलाद? नौबत ही नहीं आई, बीवी पहले ही साथ छोड़ गई। ओ कब? पाँच साल हो गए। पाँच साल? मिस्टर कोहली, बीवी का गम भुलाने के लिए इतना अरसा क्या काफ़ी नहीं होता? होता है जी। तो फिर शादी करनी थी ना? कोशिश की थी, जिससे करनी थी वो मानी नहीं, तो किसी और से कर लेते। करने नहीं देती जी। क्या खुद करती नहीं और किसी और से करने नहीं देती? ऐसा ही है अब उसकी फितरत और मेरी किस्मत। है कौन? कुछ ज़्यादा ही पर्सनल हो रही थी होस्टेस, लेकिन मेरा उसको हतोत्साहित करने का कोई इरादा नहीं था। क्या करेंगे आप जानकर? कामयाबी की कहानी जिक्र के काबिल होती है, नाकामी को भूल जाना ही अच्छा होता है। फिर भी बताइए तो सही कौन है, आपने मेरी उत्सुकता जगा दी है, प्लीज़ बताइए ना। एक लंका सुंदरी है जो इंडिया में ही सेटल्ड है। कौन? जैकलिन फर्नांडिस। चेताली ने हकबका कर मुझे देखा और फिर जोर से हंसी। सर्व्ड मी राइट। फिर बोली, I was getting unnecessary personal. I don't mind ma'am. Oh, I like your sense of humour, thanks. अब ये पाँच छः दिन यहीं हैं, बातें होती रहेंगी। इनका सामान कार में है, इनके लिए कोई बेडरूम सेट करो और सामान वहाँ पहुँचवाने का प्रबंध करो। मैं ब्रेकफास्ट का पता करता हूँ। आप मुंबई से कार लेकर आए? अरे नहीं मैडम, कार एक लोकल फ्रेंड की है। ओके आओ। अवस्थी मेरी बाँह थामता बोला। पत्नी को सर नवा कर मैं उसके साथ हो लिया। वो मुझे डाइनिंग रूम में लेकर आया। रास्ते में वो मुझे बताता आया कि डाइनिंग रूम ड्राइंग रूम और किचन के बीच में था और दोनों से ही संबंध था। वहाँ एक लंबी एंटीक डाइनिंग टेबल लगी हुई थी जिसके गिर्द बारह वैसी ही एंटीक राजसी कुर्सियाँ थीं। लंबाई में पांच एक तरफ, पांच दूसरी तरफ और दोनों सिरों पर एक एक। टेबल के किचन की ओर के रुख पर दोनों भाई विराजमान थे। मेरे मेज़बान ने मेरा उनसे भी परिचय कराया और इस बात का भी जिक्र किया कि मैं निर्धारित समय से कदरन जल्दी आ गया था। तभी ब्रेकफास्ट टेबल पर मेरी सुमीत और विनीत से मुलाकात हो गई थी, वरना वो हौज़ खास विलेज अपने शोरूम के लिए रवाना हो चुके होते और फिर मुलाकात रात को ही होती।
मैंने नोट किया कि बड़े भाई ने मेरे से मुलाकात को बहुत सहज भाव से लिया और बाकायदा welcome बोला था, लेकिन छोटे भाई की मेरे से तारुफ में त्योरियाँ चढ़ गई थी। वजह ना मालूम। शायद आदतन गैर मिलनसार था, होते थे ऐसे लोग भी। या शायद इसलिए नाखुश था कि मैं अवस्थी का दोस्त था, एस्टेट में उसका इनवाइटी था। ऐसा था तो उसका एक ही मतलब था कि जीजा का शुमार उसकी फेवरेट्स की लिस्ट में नहीं था। तभी चैताली वहाँ पहुँच गई। अभी एक मेंबर और है, अवस्थी ने बिना पूछे मुझे बताया, सुमित की वाइफ अमृता, लेकिन अभी वो मायके गई हुई है। सुमित ने एक बार ऊपर नीचे सर हिलाया। शॉर्ट ट्रिप पर? मैंने नाहक सवाल किया। अवस्थी ने सुमित की तरफ देखा, जैसा जवाब की अपेक्षा उससे कर रहा हो। अमृता is expecting, वो सहज भाव से बोला, डिलीवरी के बाद ही लौटेगी। हो, फिर तो भावी पिता को बधाई। Thank you. Awasthi ने मुझे बैठने का इशारा किया। मैं और वो दोनों पति पत्नी टेबल के दूसरे सिरे पर बैठे। मैं सोचे बिना न रह सका कि सबके एक साथ बैठने में क्या प्रॉब्लम थी। क्या अवस्थी ने मेहमान की खातिर परे बैठना मुनासिब समझा था? एक नौजवान लड़की ने बिना किसी की तरफ भी निगाह उठाए ब्रेकफास्ट सर्व किया। ये तुहिना है, मेरे मेज़बान धीरे से बोला, कुक की बेटी। फूड सर्व करती है और किचन में कुक की मदद करती है। वो चली गई। वो खुले खुले हाथ पांव वाली गोरी चिट्टी लड़की थी और सर उठाती तो सूरत का बेहतर अंदाज़ा भी होता। सबने खामोशी से ब्रेकफास्ट किया। टेबल पर से सबसे पहले दोनों भाई उठे और वहाँ से रुखसत हो गए। फिर चैताली भी एक्सक्यूज़ मी बोल के चली गई। पीछे हम दोनों ने सिगरेट सुलगा लिया और इत्मीनान से धूम्रपान का आनंद लेने लगे। तुहिना वापस लौटी और प्लेटें समेटने लगी। तभी किचन से निकलकर एक लंबा ऊंचा तना हुआ व्यक्ति वहां पहुंचा। मैंने उसकी सूरत पर निगाह डाली तो उसके चेहरे पर सबसे प्रोमिनेंट फीचर मुझे उसकी नाक लगा, जो इतनी लंबी थी कि नॉर्मल से पौना इंच फालतू जान पड़ती थी और इतनी संकरी थी कि जैसे आपस में बजाती दो चटका ईंटों के बीच आ गई थी। नाक के नीचे घनी तावदार मूछें थीं जो उसकी पहले से रौबदार पर्सनैलिटी को और रौबदार बनाती थी। उसकी भवें भी मूछें जैसी घनी थी, लेकिन सर के बाल पहलवानों की तरह छोटे कटे हुए थे। सब ठीक था सर? वो बोला तो मूछ जैसे दबदबा कर उसकी आवाज़ में भी झलक का। तुम्हारे से पूछ रहा है, अवस्थी बोला। आह हाँ हाँ, बहुत बढ़िया, शुक्रिया। ये कुक है यहाँ, जगत सिंह नाम है। ओ, पहले फौज में थे जगत सिंह? कैसे जाना सर? कद काट से जाना, ताबदार मूछों से जाना, रौबदार आवाज़ से जाना और तंग कर चलने के अंदाज से जाना। निगाह तेज़ है आपकी सर, वरना कहाँ कोई ऐसी बारीकियां नोट करता है।
हाँ तुमने ठीक बोला, अवस्थी मेरे से बोला। पहले ये फौज में था, लेकिन वहाँ भी कुक था, नायब सूबेदार रिटायर हुआ था। आई सी। लंच में क्या बनाऊँ? कुक ने पूछा। मैडम बोलेंगी, मेहमान आया है, कुछ खास ही बनाना। सहमति में सर हिलाता वो किचन में चला गया। फिर बेटी भी चली गई। आओ। अवस्थी ने सिगरेट को एस्ट्रे में डाला और बोला, तुम्हें मेंशन की सैर कराऊं। मैंने भी सिगरेट को तिलांजलि दी और उसके साथ हो लिया। सैर शुरू हुई। आखिर आखिर पहली मंजिल पर एक मुंडेल के करीब वो ठिठका। कोहली, ये वो जगह है जहाँ से गमला गिरा था। मैं तत्काल सतर्क हुआ। मैंने देखा वो बहुत चौड़ी मुंडेर थी जिस पर बराबर फासले पर फूलों से लदे कंक्रीट के बने चार चौकोर गमले रखे थे। पहले पांच थे, वो बोला। एक गिर के चकनाचूर हो गया तो चार को ही फासला बढ़ाकर एडजस्ट कर दिया गया। मैंने करीब जाकर एक गमले को हिला डुला कर देखा। भारी तो है, लेकिन उठाना पड़े तो भारी है, सरकाना हो तो कोई खास भारी नहीं। नीचे गिर जाने देने के लिए गमले को मुंडेर पर से कुछ इंची तो सरकाना होता होगा। इतने में दम लगने वाली कौन सी बात है, बच्चा भी ये कर सकता है। पर यहाँ बच्चा कहाँ है? मैंने मिसाल दी, याद करो, मैंने इस सिलसिले में मेड का आइडिया सरकाया था तो झिड़कने के अंदाज में आपने कहा था, डोंट टॉक नॉनसेंस. मेड वो काम नहीं कर सकती थी क्योंकि कम सिन थी, नाजुक थी, वो गमले को हिला नहीं सकती थी। मैंने देखा हिला के, ऐसे गमले को हिलाना, चंद इंच सरकाना मामूली काम था जो आपकी छुई मुई भी आराम से कर सकती थी। अलबत्ता जैसा मैंने पहले कहा, गमला उठाना कदरन दमदार काम था जो शायद कोई छुई मुई ना कर पाती। क्या कहना चाहते हो? कुछ नहीं, बस जरा लाउड थिंकिंग की। टंकियों तक पहुंचने वाली बांस की सीढ़ी कहाँ लगती है? जवाब में वो मुझे ऊपरली छत पर लेकर गया और मुंडेर के सहारे लगी बांस की सीढ़ी मुझे दिखाई। उसने मेरी निगाह टॉप से तीसरे डंडे पर ठिठकती पाई तो बोला, टूटे डंडे की जगह नया डंडा जगत सिंह ने ठोक दिया था। टूटा डंडा कहाँ है? वो तो कुक ने तभी कूड़े में डाल दिया था और कूड़ा अगले दिन गार्बेज कलेक्टर ले गया था। ओह, क्यों पूछ रहे हो उसके बारे में? उसके मुआयने से पता चल सकता था कि वो स्वाभाविक तौर से टूटा था या उसके साथ कोई हरकत की गई थी आड़ी से, जैसा कि आपने कहा था। वो खामोश रहा। आओ नीचे चलें। मैं उसके साथ हो लिया। सीढ़ियाँ उतरकर हम पहली मंजिल पर पहुँचे। वो एकाएक तो मैं बोला, जब सलामत थे तो बड़े मोरवाल साहब कहाँ मुकाम पाते थे? यहीं पहली मंजिल पर। आओ दिखाता हूँ। मैं उसके साथ लंबे गलियारे में चलने लगा। वो एक बंद ताला लगे दरवाजे पर ठटका। मास्टर बेडरूम, मास्टर बेडरूम, जब से ससुर की मौत हुई है यहाँ की कोई चीज़ नहीं छेड़ी गई। ऐसा क्यों? मैंने उत्सुक भाव से पूछा। अब क्या बताऊँ क्यों, चैताली ऐसा चाहती है। साल से बंद है? नहीं भाई, डस्टिंग क्लीनिंग के लिए खुलता रहता है। अच्छा, लेकिन इस्तेमाल में नहीं लाया जाता। हाँ, कभी नहीं।
और ऐसा कब तक चलेगा? जब तक चैताली चाहेगी। कमाल है, यूँ तो ये बुजुर्गवार का मतलब गुस्ताखी माफ़ स्मारक ही हुआ। यही समझ लो भाई, चैताली के सेंटिमेंट्स हैं, यूँ मरने वाले की रूह को सुकून मिलता है तो मिले। मैं बेडरूम को भीतर से देख सकता हूँ? फिर कभी देखना, अभी हफ्ता यहीं हूँ, अभी चाबी पता नहीं कहाँ होगी। ओह चलें। मैं फिर उसके साथ हो लिया। हम नीचे ड्राइंग रूम में जाकर बैठे, जहाँ हमने फिर सिगरेट सुलगा लिया। एक बात जहन में आई, मैं कश लगाकर धुआं उगलता बोला। उसने सवालिया निगाह मेरे पर डाली। मुझे सबका तारुफ हासिल हुआ, लेकिन एक आदत का जिक्र नहीं आया। उसकी भवें उठी। एस्टेट मैनेजर, आपने कहा था यहाँ एक एस्टेट मैनेजर भी था। हो भाई, ध्यान से उतर गई ये बात। अभी उसने तुहिना को आवाज़ दी। डाइनिंग रूम से गुजरती तुहिना वहाँ पहुँची। हर्षदीप का पता करो कहाँ है, मिले तो यहाँ आने को बोलना। सहमति में सर हिलाते तुहिना वहाँ से चली गई। हम पीछे खामोशी से सिगरेट पीते रहे। पाँच मिनट बाद एक युवती वहाँ पहुँची जो कद में साढ़े पाँच फुट के करीब जान पड़ती थी। वो जीन्स और स्कीवी पहने थी और अपनी कम से कम दस इंच लंबी गर्दन में एक सिल्क का रंगीन रुमाल बांधे थी। नैन नश्क तीखे थे और बाल जूड़े की सूरत में बांधे थी। कानों के टॉप्स के अलावा वो जिस्म पर कोई जेवर नहीं पहने थी। वो एक निगाह का नतीजा था। मैंने दूसरी निगाह डाली तो महसूस किया कि लंबा कद और टाइट ड्रेस की वजह से ही नहीं लगता था, जिस्म भारी था। अलबत्ता सौ बर्गर, सौ फुट लॉन्ग और सौ पिज़्ज़ा पहले ज़रूर चढ़ा रहे होगा। जीन्स ऐसी थी कि जिस्म पर चमड़ी की तरह मड़ी जान पड़ती थी। उस घड़ी में सोचे बिना ना रह सका। ऐसी जीन्स उतारने में पहनने वाले की जितनी मेहनत लगती होगी, उतनी तो सांप को अपनी कैचुल उतारने में नहीं लगती होगी। टाइटनेस में जीन्स जैसा ही दबदबा उसकी स्कीवी का था, जिसमें से दोनों दोनों निपल्स यूँ नुमाया थे जैसे मुंहजोरी कर रहे हों। भल्ले भाई, क्या खूब चीज़ बनाई थी औरत बनाने वाले ने, लेकिन फिर उसे बीवी बनाकर सब चौपट कर दिया। कितना मुश्किल था खुदा के मिजाज को समझना। फैशन मॉडल जान पड़ती थी, खड़ी भी यूँ स्टाइल में थी जैसे किसी ग्लासी लेडीज़ मैगजीन के लिए पोज दे रही हो। मैंने अपने ख्यालात को लगाम दी और सोचा कौन थी, मेज़बान ही बताएगा। कोहली, एस्टेट मैनेजर से मिलो। मैं जैसे आसमान से गिरा। हर्षदीप कौर बाजवा। हेलो, मैं फंसे कंठ से बोला। अब मुझे उसकी दाईं कलाई में स्टील का कड़ा भी दिखाई दिया। हेलो योरसेल्फ्स, वो जबरन मुस्कुराई और नो नॉनसेंस लहजे में बोली, ये मिस्टर कोहली हैं, Sudhir Kohli, मुंबई से आए हैं, मेरे पुराने दोस्त हैं, मेरे इसरार पर कुछ ऐसा एस्टेट में मेहमान हैं। वेलकम सर, एस्टेट मैनेजर बोली। थैंक यू मैम, मैं बोला।
मुंबई में इनका क्यूरियो का होलसेल का बिजनेस है, जिसकी वजह से ये दिल्ली आते रहते हैं। पुराने दोस्त हैं, इत्तेफाक से कल ही मुलाकात हो गई। अच्छा इत्तेफाक हुआ, वो जल्दी से बोली। दो पुराने दोस्त मिल गए। मैं ज़रा बिज़ी थी, ज़रूरी काम छोड़कर आई। हो हो, please get along. Nice meeting you mister Kohli, see you again. वो घूमी और लंबे डग भरती वहाँ से रुखसत हुई। She is just like a family member, पीछे अवस्थी बोला। फिर भी डाइनिंग टेबल पर नहीं दिखाई दी। होगी कोई वजह, लंच पर दिखाई दे जाएगी, जिसमें अभी टाइम था। मैं मेंशन के फ्रंट लॉन में टहलता सिगरेट के कश लगा रहा था और उस सेकंड हनीमून जैसी बोर असाइनमेंट पर मन ही मन खींच रहा था। लंच के बाद मैंने छोटी मोटी झपकी मारी थी, जिसको फिरंगियों की ज़बान में फोर्टी विंग्स कहते हैं, जिसका ये सबक है कि after lunch rest a while, after dinner walk a mile. झपकी के बाद मैंने टीवी में दिल लगाने की कोशिश की थी, कामयाबी हासिल नहीं हुई थी, इसलिए वहाँ लॉन में निकल आया था। साहब जी, मैंने घूमकर पीछे से आती सुरीली आवाज़ की दिशा में देखा तो पाया पीछे एक युवती खड़ी थी। मैंने जब दूसरी भरपूर निगाह उस पर डाली तो उसके चेहरे पर मासूमियत की वैसी छाया पाई जैसे अमूमन किशोर अवस्था में दिखाई देती थी। किशोरी थी। मैंने उसकी उम्र का अंदाज़ा लगाया तो वो पंद्रह सोलह साल के पेटे में जान पड़ी, लेकिन वो बहुत ही सुंदर, लंबा छरहरा शरीर रखने वाली, चेहरा गोल, उस पर ताजे गुलाब जैसी ताजगी, आंखें काली कजरारी, नाक सुतवा, होठ गुलाब की पंखुड़ियों जैसे बिना रंग रोगन के लाल गर्दन पतली बाल जोड़े की सूरत में बंधे हुए थे। सादा सलवार कमीज़ पहनी थी, फिर भी बला की हसीन लग रही थी। गले में दुपट्टे की गैर हाजिरी नज़ारे को और भी दिलकश बना रही थी। कौन थी? एस्टेट में बसे जिन बाशिंदों का बाकायदा मेरे से तारुफ कराया गया था उनमें तो ये नहीं थी। और मेरे को साहब जी बोली, मेड। एक मेड की हाजिरी की मेरे को खबर तो थी, फासले से एक आध बार मेरे को उसकी झलक भी दिखाई दी थी, लेकिन ये मेड? साहब जी, हम दो बाली बोले। हाँ भाई, हम स्वागत नेस के साथ आपको प्रणाम करते हैं। शुक्रिया। हमें कोई सेवा बताइए। सेवा? मेरी ही थी। कौन हो? हम हम इधर सेविका हैं। सेविका? सब लोग मेड बोलते हैं, पर मेड बोलना हमको अच्छा नहीं लगता। क्यों? बस नहीं लगता। फिर भी मेड से तो लगता है कोई अनमेड कह दे कर देगा। मेरे मुंह से तौबा निकला। लड़की जो कह रही है अनजाने में कह रही थी, या वाकई उसे ऐसा कोई अंदेशा था?
मैंने उसकी भोली सूरत पर निगाह डाली, कम उम्री का ख्याल किया। हाँ, अनजाने में ही कह रही थी, मेरे दिल ने गवाही दी। सुन सुनकर इक्के दुक्के अल्फाज अंग्रेज़ी के सीख गई थी, जिनका शान से आधा अधूरा इस्तेमाल वो जबरन करती थी, कभी हास्यास्पद तो कभी हौलनाक। हमें सेविका कहलाना पसंद है, आप मेहमान हैं, बताइए सेवा हम शीघ्र कर लें करेंगे। भाई है तो सही सेवा, तो बोलिए ना, मेहमान से सेवा पूछने ही तो हम इधर आए हैं। मेहमान तेरे से दो मिनट बात करना चाहता है, करिए ना, किसने रोका है? यहाँ नहीं, इतनी देर से मेरे पास खड़ी है, कोई देखेगा तो उल्टा सीधा सोचेगा। कहाँ है? मेरे को क्या पता कहाँ है, लेकिन ये एक सोच है जो मन में आई। ओ यहाँ नहीं तो कहाँ। बाएं तरफ फूलों की क्यारियों के करीब एक सघन कुंज था, जिसके भीतर उपलब्ध ओट में मलिका विक्टोरिया के ज़माने का कास्ट आयरन का हरे रंग से पुता बेंच पड़ा था। वहाँ उसने कुछ क्षण सोचा, फिर बोली, दो मिनट? हाँ, हद है तो तीन और बड़ी हद तो पाँच। का बातें करेंगे? ऐसे ही ऐसे ही कुछ ना कुछ तो बोलूँगा ही, बातें करेंगे। ऐसे तो ऐसी जगह तो लोग इस प्यार की बातें करते हैं। दाता छोटी थी कि खोटी थी? अरे नहीं भाई, सादा दुनियादारी की बातें हमसे कहाँ है। अब छोड़ना हुज्जत, जब जानती है मैं स्टेट का मेहमान हूँ तो मेहमान का लिहाज कर। चलिए कुंज में जाकर हम आजू बाजू बैठे। कोई देखेगा तो टोकेगा तो हम बोलेंगे आदरफुली मेहमान का लिहाज कर रहे हैं। बहुत सियानी है, क्या उम्र है तेरी? अठारह। अठारह? क्या खाक अंदाज़ा था मेरा। दुई महीना माँ उन्नीस। अरे इतनी बड़ी है तू? हाँ बड़ी। हम्म, और हम का बोले? सही बोले पर नाम नहीं बोले। हमारा नाम घुंघरू है। जवाब देते वक्त तो वो बड़े चित्त आकर्षक भाव से मुस्कुराई, जैसे खुद अपने रौनकी नाम पर मुग्ध हो रही थी। और मुस्कुराहट भी ऐसी कि मेरे जैसे आशिकाना मिजाज पंजाबी पुत्र को वसल की याद याद आ गई। हमारे पुराने आकाओं में कहावत है, a maid who smiles at a house guest is half taken. लेकिन अभी टाइम था, अभी कम से कम चार दिन और मुझे वहाँ ठहरना था। घुंघरू, यही बोले हम, सेम टू सेम। बच के दिखा। का क्या क्या घुंघरू बजता है ना, घुंघरू की तरह बजता ही रहूँ मैं। गाना किशोर कुमार ने गाया, दिखा बज के। उसकी भोली सूरत पर असमंजस के भाव आए। या बोल मुझे बजना पसंद नहीं। साहब जी, मेहमान साहब जी, हमारे मन में इस प्यार का ख्याल तो आया था, हरामपंथी का ख्याल नहीं आया था। जो आप कह रहे हैं ना, वो अगर हम सही समझ रहे हैं तो क्या तो हम जात हैं। वो उठ खड़ी हुई। अरे अरे कहाँ जाती है, बैठ वापस।
सॉरी बोल रहा हूँ अगर कुछ गलत बोला। हमें मेहमान की सारी मंजूर है। वो बैठ गई और मैंने उसका हाथ पकड़ लिया। आखिर छोड़ा तो हाथ अपने आप ही उसकी पीठ पर पहुंच गया। आधे तन आजू बाजू से रखने लगा। तजुर्बेकार हाथ की तजुर्बेकार हरकत। उस पर कोई प्रतिक्रिया होती नज़र नहीं आई। Sudhir Kohli, the lucky bastard. थोड़ा दाएं, थोड़ा ऊपर, वो सहज भाव से बोली। क्या? मैं हड़बड़ाया। आप पीठ गलत जगह खुजाल रहे हैं, इसलिए बोला। वैसे मालूम कैसे पड़ा हमारा पीठ में खुजली सतावे? मैंने मुंह बाएं उसे देखा। चलो ठीक मालूम पड़ा, पर जगह ठीक ना खुजलाई। जैसे जहाँ हम बोल धन्यवाद ली वहाँ खुजाई है ना। तो बा, ये भोली ये मासूम तो खाकसार की पॉलिश उतारे दे रही थी, विक्टोरियन मुहावरा झुटलाए दे रही थी। पीठ पर हमारा हाथ नहीं पहुंचत ना, वो फिर बोली। पीठ उघाड़ के दिखाएगी तो मैं ठीक से खुजा पाऊंगा। वो तो हम नहीं कर सकत। क्यों? आ, हम नहीं कर सकत, हम जम्फर पहने हैं, चोली पहने होते तो उघाड़ देते। सच में? और का मेहमान का लिहाज जो कलन हुआ तो ऐसा कर, दौड़ के जाओ, चोली स्कर्ट पहन कर आ। वो निचला होठ दांतों में दबाकर हंसी। मेरी जानी पहचानी कमबख्त हंसी। ट्रेडमार्क रजनी शर्मा। साहब जी, गंगा मैया की कृपा से पीठ पर से खुजली अब अपने आप ठीक हो गई। अब कहीं पाँच मिनट मेरी पीठ पर उक्कड़ दुक्कड़ ही करते रहने का इरादा तो नहीं। मैं हैरान हो गया। नापाक इरादों को और परवाज़ देने से मेरा काम बिगड़ सकता था, इसलिए मैं बोला, बात यह है घुंघरू कि मेरे मेज़बान ने मेरे यहाँ पहुँचने पर मेरा सबसे परिचय तो करवाया, लेकिन किसी ने भी खुद अपने बारे में मुझे कुछ नहीं बताया। मैंने खुद कुछ जानने की कोशिश की तो नाकाम रहा। हर किसी ने मेरा हर सवाल टालने की कोशिश की। कहाँ है पता नहीं, लेकिन हकीकत ये है मैं किसी के भी मूड मिजाज से वाकिफ़ नहीं हो पा रहा। अब वाकिफ़ होना काहे वास्ते चाहत है? वो तू छोड़, वो कदरन पेचीदा बात है, तेरे नन्हे से दिमाग को पशेमान करेगी। तो साहब जी, घुंघरू, इस मामले में मैं तेरी छोटी मोटी मदद चाहता हूँ। बदले में तू जो चाहेगी हासिल करूँगा। हम जो चाहेंगे? हाँ। ये प्रॉमिसनिंग है आपकी? पक्की प्रॉमिस है मर्द के बच्चे की। हम जो चाहें आप हमें वही देंगे? हाँ। उसकी चाहत का कोई खाका अपने जहन में उतारता मैं बोला, तो फिर एक तो सिगरेट दीजिए ना हमका। सिगरेट तेरे को दूं? और का हम ताजमहल मांगत रही?
है तो तू उसके भी काबिल, कमबख्त, लेकिन अभी तुझे इस बात का इल्म नहीं। आप धूम्रपानिंग करते हैं? हमने स्वयं देखा आपको सिगरेट पीते। एक बात मेरे को ठीक से समझने दे, सिगरेट तेरे को अपने लिए चाहिए? और का? तू सिगरेट पीती है? और का? हैरानी है। मैं जेब से पैकेट निकालता बोला, इतनी छोटी उम्र में स्मोकिंग? इससे भी छोटी उम्र में? लत कैसे लगी? दादी पीती थी बीड़ी, हम रोज ली उसको देखते रहे। एक बार हमने भी देखा का होता है। क्या दिखा? बहुत बुरा हुआ। खांसते खांसते आंखें उबल पड़ी, मैया दौड़ी आई, वजह जानी तो कूट दिया, पर दिल फिर से किया। बापू हुक्का पीता था, वो अपने खेती बाड़ी के काम में जाता, हम उसका हुक्का गुनगुनाने लगते। पहले खांसी दबाना आ गया, फिर आना ही बंद हो गया। और तलब जारी है। हाँ जी, कैसे पूरी करती है? सब मर्द लोग पीता नहीं यहाँ मांगती है? कभी नहीं। आपका समझ आता है, मांगे से कोई देगा तो क्या करती है? जिसका भी पैकेट लावारिस पड़ा दिखाई दे, हम एक ठो खींच लेते हैं। पता नहीं लगता। बीस का पैकेट नया खुला हो तो लगत है, खाली होने वाला हो तो का लगत है। हम्म भाई तेरी माया तू जाने, अब तवज्जो से मेरी बात सुन। किससे? मतलब गौर से सुन। आपका मतलब है ध्यान ली? हाँ। सिगरेट कल परसों तक देंगे? मैंने उसे एक सिगरेट थमाया। सवालिया निगाह से उसने मुझे देखा। सहमति में सर हिलाते उसने सिगरेट को होठों से लगाया। मैंने उसका सिगरेट सुलगा दिया। वो बड़ी दक्षता से उसका कश लगाने लगी। अब सुनाइए बात, फिर बोली। उसकी सिगरेट नोशी के दौरान मैंने पैकेट वापस जेब में रख लिया था और यूं खाली हुआ मेरा हाथ उसकी पीठ पर पहुंच गया था। वो सिगरेट पीने में इतनी मगन थी कि नहीं लगता था उसे मेरे हाथ की हरकत का एहसास था। मेरा हाथ उसकी पीठ पर से बाल बाल सरकता उसके पल्ले कंधे तक पहुंच गया था। वो तब भी मेरे हाथ की प्रोग्रेस से बेखबर जान पड़ती थी। पहले बोल, मैं हौले से उसे अपने साथ खींचता बोला, कब से इस जगह पर? तीन साल से। यानी बड़े मोरवाल मानक लाल मोरवाल साहब के वक्त से? हाँ जी। यानी तो एस्टेट की हर बात से, हर माहौल से, हर ऊंच नीच से वाकिफ़ है? हर बात से नहीं, लेकिन हाँ काफ़ी से। कुक कब से है? किसने रखा? मैडम ने, लेकिन सर जिद करते रहे तब। Madam Chitali, sir Kapil, husband? हाँ जी। पहले कहाँ था, क्या करता था? फौज में था। फौज के बाद यहाँ की नौकरी से पहले? अब ये नहीं मालूम। उसकी बेटी साथ रहती है, अलग रूम में रहती है, किसी को ऐतराज़ हुआ कभी? बड़े भैया को हुआ, लेकिन पेश ना चली उनकी। बहन की वजह से? बहनों की वजह से सर ने अपनी चलाई, लेकिन मैडम की ओट में लेकर चलाई। और ऐतराज़ की वजह?
हमका कैसे मालूम होगी? जगत सिंह से पहले यहाँ कुकिंग का कोई क्या इंतज़ाम था? एक मिसरानी आत रही दिन में दुई बार। खाना ठीक बनाती थी। अब ठीक से हमारे को नहीं मालूम आपका काम मतबल, लेकिन जगत सिंह से अच्छा बनाती थी। ब्रेकफास्ट उसका क्या प्रबंध था? हम बनाते। तेरे को आता है सारा काम? सीखना पड़ा। बड़े मोरवाल साहब का, जिनकी डेंटनिंग हो गई, हुक्म था। एस्टेट मैनेजर की बोल। सच में बोले? हाँ भाई। बोलना नहीं कि हम बोले। अरे नहीं, खाइए हमारे कसम। अरे जो खिलाना है खिला, पहले तू बता तो। एक तो सिगरेट और दीजिए ना। मैंने पैकेट फिर निकाला और इस बार हम दोनों ने सिगरेट सुलगाया। एस्टेट।